So Airtel, Jio and Vi तीनों टेलीकॉम कंपनीज ने अपना यहाँ पे price hike कर दिया है, new prepaid and postpaid plan हमारे सामने अनाउंस कर दिए हैं। अब यहाँ पे आपने बहुत सी यूट्यूब में वीडियोस देखी होंगी जहाँ पर ये प्रीपेड एंड पोस्टपेड प्लान बताए जा रहे हैं, मैंने बनाई है, बट ये वीडियो थोड़ी डिफरेंट होने वाली है। यहाँ पर हम कंपेयर करेंगे इन प्लान्स को, जो नए प्लान्स आए हैं वो एक दूसरे से कितने महंगे हैं, कितने सस्ते हैं, कौन सी कंपनी ने यहाँ पे कितने रुपए का यहाँ पे price hike किया है, पूरी यहाँ पे मैंने कैलकुलेशन की है, एक एक रुपये की कैलकुलेशन है। सो अगर आपको एफर्ट्स अच्छे लगेंगे तो इस वीडियो को लाइक करना एंड कमेंट सेक्शन में बताना कि आपके ओपिनियन है इन सब चीज़ों के बारे में। अब सीधा स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो इन कैलकुलेशन को डिस्कस करने से पहले यहाँ पे मैं कुछ बातें क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पर मैं सारे prepaid plans को कंपेयर नहीं करूंगा क्योंकि बहुत सारे प्लान्स हैं जो यहाँ पे एक्चुअली इंपॉर्टेंट prepaid plans होते हैं जो ज़्यादातर लोग करवाते हैं, हम यहाँ पे उन्हें कंपेयर करेंगे। सेकंड चीज़, airtel एंड vi के most of the new plans are similar. तो यहाँ पे मैं जब airtel बोलूँगा तो आप समझ जाना वहाँ पे vi भी इंक्लूडेड ही होगा, बट जहाँ पे vi के प्लान थोड़े डिफरेंट होंगे वहाँ पे मैं स्पेसिफिकली बोल दूंगा कि vi का प्लान यहाँ पे डिफरेंट है। सो होपफुली आप समझ गए होंगे, हम सारे प्लान को डिस्कस नहीं करेंगे। सेकंड चीज़, airtel एंड vi के प्लान सेम है, तो यहाँ पर मैं जब airtel बोलूँगा तो आप समझ जाना vi के भी यहाँ पे सेम ही प्लान होने वाले हैं। अब ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि पूरा एक एक रुपए की कैलकुलेशन मैंने की है। तो अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बेस प्लान से। तो बेस प्लान पहले jio का आता था एक सौ पचपन रुपये का, अब ये हो चुका है वन एटी नाइन रुपीज़ का। तो आपको प्राइस जंप देखने को मिला थर्टी फोर रुपीज़ का। एंड airtel एंड vi में आपको पहले ये प्लान देखने को मिलता था वन सेवेंटी नाइन रुपीज़ का, एंड अब ये हो चुका है वन डबल नाइन रुपीज़ का। तो अब आपको बीस रुपये का प्राइस जंप देखने को मिल रहा है इनके बेस प्लान में। सो यहाँ से इस बात से मेन कंक्लूजन ये निकलता है कि jio ने अपने बेस प्लान में ज़्यादा price hike किया है, airtel एंड vi ने नहीं किया है। तो पहले इनके जो बेस प्लान है उनमें आपको चौबीस रुपये का डिफरेंस देखने को मिलता था, jio यहाँ पे चौबीस रुपये सस्ता था, बट अब ये डिफरेंस कम होकर हो चुका है दस रुपये। अब आपको जो बेस प्लान है दोनों में लगभग लगभग सेम ही देखने को मिल रहा है। तो पहले होता था कि jio यहाँ पे सस्ता है तो यहाँ पे बहुत से लोग jio करवाते थे, अब jio के पास ये बेनिफिट नहीं है, बस मात्र यहाँ पे दस रुपये का डिफरेंस बचा है इनके बेस प्लान में। एंड गाइज आपको एक बात बताऊं, कई लोग मुझे यहाँ पे jio का चमचा बोलते हैं। बात है ऐसी, जो कंपनी अच्छा करेगी उसे मैं अच्छा बोलूँगा, जो कंपनी बुरा करेगी उसे मैं बुरा बोलूँगा, चाहे फिर आप उसे बोलोगे चमचा है airtel का, jio का या vi का, मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता। मैं आपको यहाँ पे बस फैक्ट्स बताता हूँ, चाहे वो आपको अच्छे लगे या बेकार लगे वो आपके ऊपर है। अब बात करते हैं एट्टी फोर दिनों का प्लान सिक्स जी बी वाला। ये पहले आपको jio में पड़ता था थ्री नाइन्टी फाइव का, अब ये प्लान jio ने हटा दिया है price hike से पहले ही। price hike के बाद ये प्लान पड़ेगा आपको फोर सेवेंटी नाइन रुपीज़ का। airtel में ये प्लान पहले आपको पड़ता था फोर फिफ्टी फाइव का एंड vi में आपको ये पहले पड़ता था फोर फिफ्टी नाइन रुपीज़ का। अब इन दोनों का प्राइस सेम हो चुका है airtel vi में, अब ये प्लान हो चुका है price hike के बाद पाँच सौ नौ रुपये का। तो आपको एट्टी फोर रुपीज़ का जंप देखने को मिल रहा है jio में एंड आपको फिफ्टी फोर रुपीज़ का जंप देखने को मिल रहा है airtel में। तो यहाँ भी jio ने ज़्यादा price hike किया है in comparison to Airtel and Vi। पहले jio एंड airtel में इस प्लान में कुछ साठ रुपये का डिफरेंस होता था, अब ये डिफरेंस कम होकर हो चुका है तीस रुपये। एंड गाइज एक और चीज़, अगर आपको ये नोट चाहिए जो मैंने यहाँ पे बनाए हैं एकदम अच्छी तरह से ड्राइंग कर करके, अगर ये आपको चाहिए हो तो आप बताना, मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा, फोटो फाटो खींच के आपको दे दूंगा।
उससे आपको ज़्यादा अच्छी तरह चीज़ें समझ आ जाएंगी। तो अब जो नेक्स्ट प्लान है इन तीनों कंपनीज में, उन्हें डायरेक्टली कंपेयर करना थोड़ा मुश्किल है, गलत भी एक्चुअली कंपेयर करना डायरेक्टली, बट हमारे पास यही प्लान्स हैं तो हम इन्हें कंपेयर कर देते हैं, थोड़ा सा हमें आइडिया लग जाएगा। अब मैं ऐसा क्यों बोला कंपेयर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये प्लान है jio में 336 दिनों का एंड vodafone idea एंड आपको airtel में ये प्लान देखने को मिल रहा है 365 डेज का। तो आपको airtel एंड vi में पूरा एक महीना एक्स्ट्रा देखने को मिल रहा है इस वाले प्लान में, बट स्टिल हम कंपेयर कर देते हैं क्योंकि यही लिमिटेड डाटा है हमारे पास। तो आपको jio में चौबीस जीबी डाटा देखने को मिल रहा है एंड सेम आपको airtel एंड vi में भी चौबीस जीबी डाटा देखने को मिल रहा है इस प्लान में। तो ये प्लान पहले jio में था 1559 रुपीज़ का एंड इसका प्राइस इंक्रीज होकर हो चुका है 1899 रुपीज़। तो आपको कुछ तीन सौ चालीस रुपये का प्राइस जंप देखने को मिल रहा है jio में। ऑन दी अदर हैंड हम कंपेयर करें vi and airtel में, ये प्लान आपको पहले पड़ रहा था 1799 का, इसका प्राइस इंक्रीज होकर हो चुका है वन ट्रिपल नाइन रुपीज। तो आपको कुछ दो सौ रुपये का जंप देखने को मिल रहा है। सो इसमें भी jio ने ज्यादा price hike किया है। सो पहले इस प्लान में आपको jio एंड airtel में कुछ डिफरेंस देखने को मिल रहा था दो सौ चालीस रुपए का, अब ये घट कर हो चुका है सौ रुपए का। एंड इस एक्स्ट्रा सौ रुपए में आपको airtel एंड vi एक्स्ट्रा एक महीने की वैलिडिटी दे रहे हैं इस प्लान में। अब नेक्स्ट प्लान की बात करते हैं जो कि है डेढ़ जीबी पर डे वाला 28 डेज के लिए। ये पहले आपको jio में पड़ रहा था टू थर्टी नाइन रुपीज़ का, अब आपको इसका प्राइस इंक्रीज होकर हो चुका है टू हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ का। अब इसमें आपको साठ रुपये का जंप देखने को मिला है। ऑन दी अदर एंड अगर हम airtel एंड vi में देखें तो ये पहले प्लान पड़ रहा था आपको टू डबल नाइन रुपीज़ का, अब इसका प्लान का प्राइस इंक्रीज होकर हो चुका है थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़। इसमें आपको पचास रुपये का जंप देखने को मिल रहा है। तो इस प्लान में भी jio ने ज़्यादा price hike किया है। तो पहले आपको डेढ़ जी बी अट्ठाईस दिनों वाले प्लान में airtel एंड jio में डिफरेंस देखने को मिलता था कुछ साठ रुपये का, अब ये डिफरेंस घटकर हो चुका है पचास रुपये का। अब नेक्स्ट प्लान मुझे कंपेयर करना था अट्ठाईस दिनों वाला दो G B data per day, but Airtel ने ऐसा कोई भी प्लान अभी लॉन्च नहीं किया है। तो airtel को हम यहाँ पे थोड़ा साइड रखते हैं, हम कंपेयर करेंगे jio को vi से, क्योंकि vi के पास यहाँ पे एक महीने वाला अट्ठाईस दिनों का नहीं एक महीने वाला प्लान है जिसमें आपको दो G B data per day मिल रहा है, एंड jio के पास एक प्लान है जिसमें आपको अट्ठाईस दिनों के लिए दो G B data per day देखने को मिल रहा है। हम थोड़ा इसे फेयर करने की कोशिश करेंगे इस दो दिन के गैप को। अब देखते हैं, पहले आपको jio में ये प्लान पड़ रहा था टू डबल नाइन रुपीज़ का, अब प्राइस इंक्रीज के बाद ये प्लान पड़ रहा है आपको थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ का। तो आपको कुछ पचास रुपये का जंप यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एंड आपको पहले ये vi में प्लान देखने को मिल रहा था तीन सौ उन्नीस रुपये का, अब आपको इसमें प्राइस के हाइक के बाद ये प्लान देखने को मिल रहा है थ्री हंड्रेड सेवेंटी नाइन रुपीज़ का। सो जैसे मैंने बताया jio में ये प्लान आपको अट्ठाईस दिनों का मिल रहा है एंड vi में आपको तीस दिनों का मिल रहा है। तो हम यहाँ पे दो दिन का कॉस्ट ऐड कर देते हैं jio के प्लान में। तो jio का प्लान है थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ का, इसमें मैं प्लस करूँगा twenty four point nine two rupees, क्योंकि अगर मैं पर डे की वैल्यू निकाल रहा हूँ थ्री फोर्टी नाइन में ट्वेंटी एट से डिवाइड करके, होपफुली आप मैं समझ रहे होंगे, तो आ रहा है बारह पॉइंट फोर सिक्स। तो मुझे दो दिन के यहाँ पे वैल्यू ऐड करनी है तो मैं उसे मल्टीप्लाई करूँगा टू से, तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी फोर पॉइंट नाइन टू। तो मैं अगर इसे ऐड करूँगा थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ में तो यहाँ पे आ रहा है three seventy three point nine two rupees.
जो कि काफ़ी पास है वी के प्लान के, जो कि है थ्री सेवेंटी नाइन रुपीज़। तो एक तरह से ये प्लान आप बोलोगे कि दोनों में आपको बराबर ही पड़ रहा है। जहाँ पर कभी jio सस्ता हुआ करता था, अब वहाँ पर jio की आपको बराबरी कॉस्ट देखने को मिल रही है वी से। और मुझे लगता है जैसे वी और airtel का प्लान सेम है तो airtel भी कुछ ऐसा ही प्लान लॉन्च करेगा जब लॉन्च करेगा तो, बट अभी हमारे पास बस वी का ही प्लान है। अब नेक्स्ट बात करते हैं अट्ठाईस दिनों का टू पॉइंट फाइव जी बी। अब मैं इसे इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि ये सेम प्लान आपको airtel एंड jio में दोनों में देखने को मिल रहा है, तो एक तरह से हम कंपेयर कर सकते हैं क्योंकि airtel में आपको दो जी बी का प्लान तो देखने को नहीं मिल रहा है। सो, पहले ये प्लान jio में था थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ का, अब इसका प्राइस इंक्रीज होकर हो चुका है थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन, तो आपको पचास रुपये का price hike इसमें देखने को मिल रहा है। एंड पहले airtel में ये प्लान था थ्री फिफ्टी नाइन रुपीज़ का, एंड price hike के बाद ये प्लान हो चुका है चार सौ नौ रुपये का। तो दोनों में आपको पचास पचास रुपये का price hike देखने को मिल रहा है। एंड airtel एंड jio के प्लान में आपको बस मात्र दस रुपये का ही डिफरेंस देखने को मिल रहा है। अब नेक्स्ट बात करते हैं फिफ्टी सिक्स दिनों का प्लान है two G B data per day, क्योंकि लोग ज़्यादातर two G B data per day ही करवाने वाले हैं क्योंकि उसी में आपको अनलिमिटेड डाटा देखने को मिलेगा, तो इसलिए मैं ज़्यादातर two G B data per day को डिस्कस कर रहा हूँ। तो पहले ये प्लान आपको jio में पड़ता था फाइव हंड्रेड थर्टी थ्री रुपीज़ का, एंड इसमें आपको price hike देखने को मिला है नाइन्टी सिक्स रुपीज़ का, तो ये हो चुका है अब सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी नाइन रुपीज़ का। एंड airtel में ये प्लान आपको पहले पड़ता था फाइव हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज़ का, एंड आपको वी में पहले प्लान पड़ता था दस रुपये का फाइव हंड्रेड थर्टी नाइन रुपीज़ का। अब इसका price hike होकर हो चुका है कुछ सिक्स हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज़। इसमें आपको airtel में सौ रुपये का जंप देखने को मिल रहा है एंड we में आपको एक सौ दस रुपये का जंप देखने को मिल रहा है। सो यहाँ पे आपको लगभग लगभग दोनों कंपनीज में सेम ही price hike देखने को मिल रहा है, एक जगह नाइन्टी सिक्स रुपीज़ का एंड एक जगह सौ रुपये का। अब लास्ट प्लान जो मुझे लगता है यहाँ पे डिस्कस होना चाहिए क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लान होता है, हर बंदा ये तो करवाता ही करवाता है। एट्टी फोर दिनों का दो G B data per day, ये पहले आपको jio में पड़ता था सात सौ उन्नीस रुपये का, इस प्लान में एक सौ चालीस रुपये का price hike देखने को मिला है। अब ये प्लान हो चुका है एट हंड्रेड फिफ्टी नाइन रुपीज़ का। एंड airtel एंड we में ये प्लान पहले आपको पड़ता था एट हंड्रेड थर्टी नाइन रुपीज़ का, इसका price hike हुआ है एक सौ चालीस रुपये, सेम price hike हमें देखने को मिल रहा है। एंड अब ये प्लान हो चुका है नाइन हंड्रेड सेवेंटी नाइन रुपीज़ का। डिफरेंस आपको airtel एंड jio में पहले भी आपको एक सौ बीस रुपये ही देखने को मिलता था एंड अभी भी आपको एक सौ बीस रुपये ही देखने को मिल रहा है। तो ये सारे प्लान्स थे जो मुझे लगा इंपॉर्टेंट थे, जिन्हें हमें डिस्कस करना चाहिए। अब इन सारे प्लान्स को एनालाइज करने के बाद मैंने ये देखा जो सस्ते वाले प्लान्स हैं उनमें jio ने ज़्यादा price hike किया है। हमने स्टार्टिंग में देखा था कि jio का हर बार price hike में नंबर ज़्यादा आ रहा था, बट जैसे ही प्लान बड़े होते गए वैसे ही हमें जो price hike है वो दोनों कंपनी में बराबर ही देखने को मिल रहा है। सो ये पैटर्न मैंने इस पूरी एनालिसिस में देखा। होपफुली आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो। अगर आपको एफर्ट्स अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, इससे चैनल की बहुत ज़्यादा हेल्प होती है और मुझे मोटिवेशन मिलती है ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाने के लिए। एंड अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए इस पूरे डॉक्यूमेंट की तो आप बता देना, मैं इसे अपलोड कर दूंगा। थोड़ी सी राइटिंग बेकार है बट आप पढ़ लोगे। अब मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में। जय हिंद।